और मुंबई में NCP शरद पवार गुट के नेता जितेंद्र आव्हाड के बयान को लेकर देश भर में विरोध देखने को मिल रहा है। महाराष्ट्र के अलग अलग इलाकों में जितेंद्र आव्हाड के बयान के लेकर दो लोगों में खासा रोष है। पुणे में भाजपा कार्यकर्ताओं ने NCP शरद पवार गुट के नेता के बयान के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते हुए कार्रवाई की मांग की है। मुंबई में भी भाजपा नेता राम कदम ने भगवान राम को मांसाहारी बताने वाले बयान के लिए NCP शरद पवार गुट के नेता जितेंद्र आव्हाड के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए शिकायत दर्ज कराई है। भाजपा नेता राम कदम ने लोगों की भावना को आहत करने वाले बयान पर शरद पवार और उद्धव ठाकरे की चुप्पी पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि ये दल अपने राजनीतिक लाभ के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और ये जितेंद्र आव्हाड का बयान भी सोची समझी राजनीति के तहत किया गया है। राम कदम ने कहा कि किसी एक संप्रदाय को खुश करने के लिए बार-बार हिंदुओं की भावनाओं को आहत किया जाता है।
सोची समझी उनकी राजनीति है, उनका ये षड्यंत्र है, उनकी ओछी राजनीति करने का तरीका है। बार बार हिंदू धर्म, हिंदू समाज का मजाक उड़ाओ, उनकी भावनाओं को आहत करो और वह आहत करते समय किसी एक संप्रदाय को खुश करो। ये वोट जुटाने की राजनीति में तुम हिंदू धर्म का मजाक नहीं उड़ा सकते।
शिकायत दर्ज कराने पहुंची भाजपा नेता राम कदम ने कहा कि पुलिस ने आश्वस्त किया है कि वीडियो फुटेज की जांच कर जितेंद्र आव्हाड के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
पुलिस को हमने शिकायत दी, पुलिस के वरिष्ठ आला कमान से बात की, उन्होंने हमें आश्वस्त किया है कि वीडियो फुटेज की जांच करके उनके ऊपर कड़ी सी कड़ी धारा लगाई जाएगी। धारा के अनुसार जो गिरफ्तारी होती है गिरफ्तारी होगी, उन्हें पूरी तरह से कठोर दंड मिलेगा। और, और ये, ये देखिए, ये प्रभु रामचंद्र जी ने दिए हुए आदर्श राम राज्य पर चलने वाली वर्तमान सरकार है। ये शिंदे जी और फडणवीस जी के नेतृत्व में चलने वाली सरकार है। अजीत दादा भी हमारे साथ है। तो ये कोई उद्धव ठाकरे जैसी सोई हुई सरकार नहीं है। इस महाराष्ट्र की भूमि पर हम देवी देवताओं का अपमान न किसी को करने देंगे और यदि किसी ने किया तो ना उसको छोड़ेंगे।